हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका अपने YouTube channel Atish Infotech में स्वागत है। यहाँ पे दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि थंबनेल में पहले आप देख लिए होंगे कि जैसा कि मैं बताने वाला हूँ कि किन किन नंबरों वालों के जो हमारे भाई हैं, स्टूडेंट हैं, उनका सिलेक्शन होने वाला है और रिजल्ट्स का डेट किस दिन होने वाला है। ऑफिशियल नोटिस जो कि जारी हुई है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ और प्रॉपर तरीके से पूरा बताने वाला हूँ कि किन नंबरों वाले, जैसे जिन नंबर, जिनका नंबर मतलब इतना आया है, वो फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दें या ना करें। ठीक है दोस्तों, तो आपका मतलब ये सब बात, सारी बातें जो है इस वीडियो में होने वाली हैं। तो यार अगर चैनल पे अगर नए आए हो तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लेना दोस्त, और वीडियो को लाइक कर देना और मेरे अपने फ्रेंड्स के साथ जो है वो शेयर कर देना। चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं वीडियो में और पूरा प्रॉपर तरीके से आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ कि क्या मतलब कि कितने क्वेश्चन आपने किया है और कितना क्वेश्चन अगर सही है तो आपका जो सिलेक्शन है वो कंफर्म है। आप फिजिकल की तैयारी जो है अभी से स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको एक वेबसाइट है वहाँ पे ले चलता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे कोई प्रमोशन वगैरह नहीं कर रहा हूँ और आपको यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि जो रिजल्ट्स है, रिजल्ट से पहले आपको मैं कुछ जानकारी दे दूँ कि जो आपका मतलब SSC GD के रिगार्डिंग यहाँ पे जैसा कि आपको लिखा गया है कि कर्मचारी चयन आयोग ने कुछ समय पहले जो है एसएससी की जीडी, ssc Gd की परीक्षा जो दस जनवरी से चौदह फरवरी तक ली गई थी। ठीक है दोस्तों, जिसमें यानी बयासी परसेंट स्टूडेंट जो है प्रेजेंट थे। इसके बाद में आपको मैं बता दूं कि जो आ, जब से परीक्षा समाप्त हुई है, उम्मीदवार जो है यानी कि स्टूडेंट जो है इसके रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, सही बात है। इसके साथ ही अभ्यर्थी संकोच में है कि वो फिजिकल की तैयारी जो है शुरू करें या ना करें। और आपकी इस समस्या को जो है यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि फिजिकल की तैयारी आप करें या ना करें। तो यहाँ पे दोस्तों मैं यार बताने वाला हूँ मैंने क्यों लिखा वहाँ पे कि जो चालीस और चालीस से लेकर के अड़तालीस मतलब क्वेश्चन जिसने सही किया है वो फिजिकल की तैयारी अभी से स्टार्ट कर दे। क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ जो एक्सपेक्टेड कटअप बताई गई थी, काफ़ी सारे चैनल्स को आपने देखा होगा, यहाँ पे मैंने भी एक्सपेक्टेड जो कटअप है वो मतलब कि सभी सभी का एवरेज लेकर के ये बता रहा हूँ कि जो फीमेल का एक्सपेक्टेड कटऑफ जो है वो 80 टू 85 में, यानी कि अगर आपका 40 नंबर सही है, यहाँ पे मतलब क्वेश्चन नहीं, यहाँ पे नंबर मतलब लिख दिया है, अगर 80 टू 85 नंबर आपके फीमेल हैं, अगर मतलब कैंडिडेट हैं, अगर आपका बन रहा है तो आप जो ओबीसी से लेकर के चाहे जनरल हो, आपका अगर ओबीसी से हैं यानी 85 टू 90 अगर हैं तो आप जो है फिजिकल की तैयारी कर दीजिए। एसटी और अगर एससी से हैं तो आप 80 टू 85 यानी 75 नंबर तक अगर आप महिला हैं, यानी कि आप अगर फीमेल में आते हैं तो आप मतलब स्टार्ट कर सकते हैं। बात यह है कि मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आपका मतलब मान लो पाँच से छः नंबर अगर आपका मतलब नॉर्मलाइजेशन में बढ़ता है तो आपका सिलेक्शन जो है पक्का हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ रिजल्ट डेट की, मतलब जो रिजल्ट का डेट है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ कि आपका जो रिजल्ट है वो किस दिन आएगा। कर्मचारी चयन आयोग ने ssc Gd की परीक्षा का जो मतलब आयोजन है वो हो चुका है, यानी सफलतापूर्वक हो चुका है। आप सभी स्टूडेंट जो थे मतलब जो परीक्षा में भाग लिए हैं वो SSC GD के रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार SSC GD की जो परीक्षा है इसका रिजल्ट जो है इस महीने के अंत तक जारी किया जा सकता है। अगर आपको पता होगा कि मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले, तो आपको मैं बता दूं कि जो इस वीडियो में मैंने मतलब इंटरनली जो पता किया था वो मैं बताता हूं कि जो आपका रिजल्ट है दोस्तों वो 30 मार्च को, यानी 30 मार्च को मतलब कि एक्सपेक्टेड आपको डेट बता दूं कि 30 मार्च तक आपका जो रिजल्ट है वो अपडेट किया जा सकता है 4 से 5 बजे के बीच में, ठीक है। अगर जैसा कुछ अपडेट आता है तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं बताऊंगा। और बाकी दोस्तों अपना फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर जिन भी छात्रों का 40 से 50 अंक भी मतलब 50 क्वेश्चन भी सही हैं तो उनमें मतलब कि कोई टेंशन नहीं है, आप फिजिकल की तैयारी करिए। अगर 50 से ऊपर हैं तो तब तो मतलब कोई बात ही नहीं है, आपका मतलब selection hundred and one hundred percent होने वाला है। तो इस बार वैकेंसी भी पचास हज़ार एक सौ सैंतालीस हो गई है, तो इसलिए दोस्तों अभी से मतलब फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए और सिलेक्शन जो है इस बार पक्का होने वाला है। तो दोस्तों यही बताना था यार, चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अपने भाई के, और वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। ओके दोस्तों, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। Thank you.